Gajar ka halwa, नाम सुनते ही मीठा खाने के शौकीन लोगों के मुंह में पानी आना लाजमी है। ठंड के मौसम में अधिकतर घरों में स्पेशल gajar ka halwa खाने की डिमांड अक्सर होती है, पर इसे बनाना थोड़ा झंझटी होता है और इसके कारण लोग बाहर जाके मार्केट में खाना पसंद करते हैं। पर आज जो बहुत आसान सी रेसिपी मैं आपके साथ में शेयर करूंगी, इससे तो आप ना हर दूसरे दिन फ्रेश gajar ka halwa घर पर बनाने वाले हैं और घर वालों को खुश करने वाले हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अगर recipes पसंद आ रही हैं तो चैनल को लाइक भी कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा जिससे आपको मेरी आने वाली recipes की नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। तो अंत तक जुड़े रहिएगा। चलिए फटाफट से gajar ka halwa बनाते हैं। तो यहाँ पर लगभग तीन पाव मैंने gajar ली है। gajar बहुत अच्छी आना स्टार्ट हो गई है अभी, और देख के मैं लंबी लंबी अच्छी gajar जो हलवे के लायक होती है वो लेके आई थी। इनको अच्छे से पहले दो से तीन बार पानी से वॉश कर लिया है और इसको अब हम छील लेंगे। तो gajar ka halwa सर्दियों के मौसम में स्वाद के साथ साथ सेहत से भरपूर भी होता है, इसलिए ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि gajar तो विटामिन से भरपूर होती है, बहुत ही सेहतमंद होती है। साथ ही साथ इसमें ghee पड़ता है जो कि एक गुड फैट होता है और सर्दियों के मौसम में जो भी दर्द होता है उसको दूर करने में मदद करता है। साथ ही साथ में इसमें ढेर सारे ड्राई फ्रूट्स पड़ते हैं जो बहुत ज़्यादा फायदेमंद होते हैं और इसमें दूध पड़ता है जो कि कैल्शियम से भरपूर होता है। तो इसमें इतनी ढेर सारी सेहतमंद चीज़ें पड़ती हैं, साथ ही साथ ये टेस्टी तो होता ही है बहुत ज़्यादा, तो ये तो भाई जहाँ मिले इसे ज़रूर से खा लेना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने गाजरों को अच्छे से छील लिया है, साथ ही साथ इसके रिंग्स कट कर ले रही हूँ। आप ध्यान दीजिएगा, मैंने यहाँ पर ग्रेट नहीं किया है, इसको बिना ग्रेट किए, ग्रेट करने का भी झंझट नहीं है। फटाफट से इसको कट करेंगे, जिस शेप में कट करना चाहते हैं कट कर लेंगे। तो बिना ग्रेट किए आज मैं बनाऊंगी, पर स्वाद में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, बहुत ही बढ़िया halwa बनेगा। अब यहाँ पर मैंने cooker लिया है, इसमें दो से तीन चम्मच मैंने देसी ghee डाला है और ghee के गर्म होने पर तीन से चार इलायची इस तरीके से खोल के डाल दी है। तो इलायची जब ghee में हल्की सी फ्राई होती है ना तो बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है हलवे में। अब सारा का सारा मैंने यहाँ पर gajar इसमें डाल दिया है। तो जनरली, अ, gajar के हलवे में अगर cooker में बनाते हैं तो यूं ही उबाल देते हैं gajar को, तो उससे बहुत अच्छा टेस्ट नहीं आता है। अगर इसको हल्का सा जब ghee में फ्राई कर लेते हैं ना तो बहुत ज़्यादा सौंधापन आ जाता है। इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी halwa बनता है और साथ ही साथ इलायची का फ्लेवर भी इसमें अंदर तक चला जाता है, बहुत टेस्टी बनता है। तो यहाँ पर लगभग चार से पाँच मिनट मैंने धीमी आंच पे फ्राई कर लिया है gajar को और बस ढक्कन को लगा देंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको एक सीटी ले लेंगे। ध्यान दीजिएगा, बिना पानी के बिना दूध के हम सीटी ले रहे हैं, इसलिए हाई फ्लेम नहीं करना है। लो फ्लेम पे एक सीटी ले लेंगे और पूरी तरीके से स्टीम इसकी बाहर निकलने देंगे। स्टीम पूरी बाहर निकल जाएगी, cooker ठंडा हो जाएगा। उसके बाद मैंने ढक्कन को खोला, ये देखिए यहाँ पर ये gajar बढ़िया तरीके से सॉफ्ट हो चुकी हैं। ये देखिए एक ही सीटी ली है हमने और बहुत बढ़िया सॉफ्ट हो चुकी है सारी गाजरें। अब ये तो रिंग्स हैं, अब इसको हम क्या करेंगे, मैश करेंगे। तो मैश करने के लिए यहाँ पर मैंने पोटैटो मैशर लिया है। इससे बहुत आसानी से गरम-गरम गाजर मैश हो जाती हैं, बिल्कुल भी झंझट नहीं होती। इवन आप अगर ये जो दाल वाला जो करछल होता है उससे भी अगर आप प्रेस करते चले जाएंगे, घोंटते चले जाएंगे तो भी बहुत आसानी से ये पूरी की पूरी गाजर मैश हो जाती है। और हमने एक ही सीटी ली है ना, तो बिल्कुल एकदम चिकनी गाजर नहीं होगी, हल्के हल्के से चंक्स भी रहेंगे, जैसे कि हम ग्रेट करते हैं उसमें चंक्स रहते हैं, उसी तरीके के इसमें भी चंक्स रहेंगे। अब यहाँ पर मैंने एक कप दूध डाल दिया है और दूध डालने के बाद हाई फ्लेम पर इसको हम फटाफट से पकाते चले जाएंगे। तो ये gajar ka halwa बहुत जल्दी बनता है। ट्रेडिशनल मेथड से तो बहुत घंटों लगते हैं gajar ka halwa बनाने में, पर इसमें बहुत जल्दी फटाफट से halwa बनेगा और टेस्ट बहुत परफेक्ट आता है। तो ये देखिए तेज़ आंच पे मैं इसको चलाती चली जा रही हूँ और इसको पकाती चली जा रही हूँ। बस हमको दूध को रिड्यूस करना है, गाजर को दूध में पकाना है। तो ये देखिए फटाफट से ये दूध भी रिड्यूस हो जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। एक कप ही दूध डाला है मैंने अभी यहाँ पर, कम डाला है, वो क्यों डाला है आगे मैं बताऊंगी। और मिठास के लिए मैं डाल रही हूँ एक कप चीनी। एक कप चीनी बिल्कुल परफेक्ट है क्योंकि ये रेड गाजरें हैं, मीठी होती हैं ये काफ़ी। और लेकिन अगर आप halwa ऑरेंज गाजरों का बना रहे हैं ना तो चीनी की क्वांटिटी ज़्यादा कर दीजिएगा। और इसमें भी अगर दूध ज़्यादा रख रहे हैं तो भी चीनी की क्वांटिटी ज़्यादा कर दीजिएगा। तो चीनी डालने के बाद ये देखिए मेल्ट हो चुकी है, ढीला हो चुका है मिश्रण, इसको पका लेंगे। और हाँ, चीनी एकदम एंड में डालना है, जब दूध में पकाते रहते तब ना डालिएगा वरना दूध फट सकता है। और ये देखिए मैंने गाजरों को पका लिया है चीनी के साथ में, चीनी कैरामलाइज हो चुकी है, बहुत बढ़िया सा कलर आ चुका है हलवे में। और सुबह सुबह मैंने यहाँ पर ना एक किलो दूध का मावा बना लिया था, इसकी रेसिपी मैं आपके साथ में शेयर कर चुकी हूँ। बहुत आसान है, एक तरफ गैस में चढ़ा दीजिए दूध को और अपना दूसरा काम करते रहिए, फटाफट से मावा बनकर तैयार हो जाता है। देखिए कितना दानेदार मावा बना है। और एक चम्मच मैंने मावा बचा लिया था क्योंकि मेरे बेटे को ये शक्कर डाल के बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत टेस्टी लगता है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कौन-कौन इसे पसंद करते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मावा डालते साथ ही देखिए मेल्ट हो गया है हलवे में और बढ़िया से वाइट वाइट से दाने दिख रहे हैं। बहुत टेस्टी halwa बनता है अगर ऊपर से मावा डाल दिया जाए। और अगर मावा नहीं डालना है ना तो आप दूध की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। जब हमने दूध में पकाया था तो दूध वहाँ पे ज़्यादा डाल दीजिए। और यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स ले रही हूँ मैं, यहाँ पिस्ता, बादाम और किशमिश, आप अपनी इच्छा अनुसार ले सकते हैं, पर मैं इसमें यहाँ पर पिस्ता को ज़्यादा यूज़ करती हूँ क्योंकि पिस्ते का जो कॉन्ट्रास्ट कलर होता है ना रेड के साथ में, वो बहुत बढ़िया दिखता है लुक वाइज और हेल्दी तो होता ही है। तो ड्राई फ्रूट्स डाल के भी अच्छे तरीके से इसको दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। और थोड़ा सा मुझे ड्राई ड्राई सा लग रहा है halwa, तो मैंने ऊपर से दो चम्मच ghee और डाल दिया है, पर ये टोटली ऑप्शनल है। हेल्थ वाइज अगर आप ghee को अवॉइड करना चाहते हैं तो आप अवॉइड कर सकते हैं क्योंकि हमने दूध का काफ़ी इस्तेमाल किया है, तो वैसे भी इसमें ghee तो हो ही चुका है काफ़ी। तो बस मैंने डाल दिया है, थोड़ा सा और शाइन आ जाए हलवे पे, आप चाहें तो अवॉइड कर सकते हैं। और ये हमारा बहुत शानदार सा देखिए halwa बनकर तैयार हो चुका है।
तो चलिए सर्दियों में गर्मा गर्म टेस्टी और हेल्दी gajar ka halwa सर्व करते हैं। आप इसे ठंडा खाएं चाहे गर्म खाएं, बहुत टेस्टी लगता है ये, हर हालत में बहुत स्वादिष्ट बनता है। तो है ना बहुत आसान सी रेसिपी, झटपट से बनकर तैयार हो जाती है बिना झंझट के। और आप देख पा रहे हैं टेक्सचर भी बहुत परफेक्ट गाजर के हलवे का आया है, साथ ही साथ में टेस्ट में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, बहुत टेस्टी बनता है। तो इन सर्दियों में इस आसान सी रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं एक अगली और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.